लखनऊ के मोहनलालगंज सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र से कोरोना वैक्सीनेशन के लिए वसूली करने का एक मामला सामने आया है, जहाँ लोगों से वैक्सीन के नाम पर दो दो सौ रुपए की अवैध वसूली की जा रही है। इसकी तस्वीर, इसका जो वीडियो भी वायरल हो रहा है, आप देख सकते हैं तस्वीरों में। वसूली के इस अवैध खेल में अस्पताल प्रशासन के कई लोग मिले हुए हैं, ये बात सामने आ रही है। पूरे अस्पताल में अवैध वसूली का जाल बिछाकर पैसे वसूले जा रहे हैं और जहाँ केंद्र और राज्य सरकार निःशुल्क वैक्सीनेशन अभियान चला रही है देश और प्रदेश में, वहीं ये दलाली का खेल सरकार के इस अभियान पर पलीता लगा रहा है। दलालों का यह खेल कैमरे में कैद हो गया, जिसके बाद अस्पताल प्रबंधन में हड़कंप मच गई। अस्पताल प्रशासन ने मामले में जानकारी न होने की बात कही और शिकायत के बाद जांच कर कार्रवाई करने की बात कही है। लेकिन ये तस्वीर आप देखिए, कोई भी सरकारी योजना हो लेकिन उसमें ये दलाल और रिश्वतखोरी का मामला अक्सर पहुंच जाता है, जिससे लोगों को योजनाओं का लाभ नहीं मिल पाता।
जो जहाँ तक हमारी अपनी जानकारी, मेरी अपनी टेबल से किसी से कोई वैक्सीनेशन के कोई पैसे नहीं लिए जा रहे हैं।
सरकार भी फ्री करा रही है।
सरकारी फ्री कर, सरकार फ्री करा रही है, हमारी तरफ से भी फ्री है। प्लस जो लोग वैक्सीन देने का पैसा ले रहे हैं वो पैसे पैसे दे क्यों रहे हैं? अगर उन्हें कोई प्रॉब्लम हो रही है तो पहले मेरे सीट पे आकर के बोले कि हमसे ये व्यक्ति पैसा लेके काम कराने के लिए बोल रहा है, तब मैं अपना एम्प्लॉई पकड़ पाऊंगी।
ठीक है।
अगर वो नीचे लेवल से ही पैसा दे करके वो काम करा ले रहे हैं, इंफॉर्मेशन हायर लेवल तक नहीं आ रही है, तो इसमें संस्था की कोई गलती नहीं।
नहीं, अब आप।
तस्वीरें आप देखिए, तस्वीरें बहुत कुछ बयां कर रही है, लेकिन हालांकि जो अस्पताल प्रबंधन के लोग वो कह रहे हैं कि भाई वो लोग आम लोगों को ही दोषी बता रहे हैं कि आखिर वो पैसा क्यों दे रहे हैं। अगर गेट के बाहर उनसे पैसे की मांग की जाएगी तो लोगों को मजबूरन पैसा देना ही पड़ेगा, क्योंकि बहुत सारे लोग अभी भी हैं कि जब कतार में लगते हैं तो बहुत सारी चीज़ों से अनजान होते हैं वो।